जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब किया उनको धन्यवाद। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो तुरंत सब्सक्राइब करें मौर्य शासक परिवार यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।
Friends, welcome to my YouTube channel, I am Jiya Maurya. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज नया साल है, तो जो लोग हिंदी समझते हैं उनके लिए नया साल मुबारक हो, और जो लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों समझते हैं उनके लिए Happy new year. तो जैसा कि आपको पता है कि आज जो है 2021 वर्ष लागू हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको जैसे कि अगर कोई नया साल आता है तो लोग शायरी सुनाते हैं, कविता सुनाते हैं, तो मैं भी कुछ सुनाना ही चाहती हूँ, शायरी सुनाना चाहती हूँ। तो मैं शायरी से ही अपनी शुरुआत करूँगी। सबसे पहले मैं शायरी बोलूँगी, फिर उसके बाद थोड़ी सी बातें हम लोग करेंगे। तो चलिए हम शायरी से स्टार्ट करते हैं। पुराना साल गया जवाबों की तरह, पुराना साल गया जवाबों की तरह, नया साल आया गुलाबों की तरह, नया साल आया गुलाबों की तरह। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, दिन गए हफ्ते गए और गए ये साल, मुबारक हो आपको हमारी तरफ से ये नया साल, मुबारक हो आपको हमारी तरफ से ये नया साल। ना कोई राज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि ये साल हर बार आए, खुदा करे कि ये साल हर बार आए। शेर कभी छुपकर शिकार नहीं करते, शेर कभी छुपकर शिकार नहीं करते, बुज़दिल कभी खुलकर वार नहीं करते। और हम तो वो हैं जो Happy new year के लिए जनवरी का इंतज़ार नहीं करते, जनवरी का इंतज़ार नहीं करते। पुराना साल कुछ खुशियाँ और कुछ आंसू देकर टल गया, जीवन का एक और सुनहरा पल हाथों से निकल गया। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये शायरी कैसी लगी? कई लोगों ने सोचा होगा इसे हम नोट कर लेते हैं। चलिए कोई बात नहीं, बहुत ही प्यारी शायरी हो सकती है। जैसा कि आप लोग सोच रहे होंगे कि कैसी शायरी है, उसी प्रकार अपना विचार जो है कमेंट में हमें बताइएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि सब लोग जानते हैं कि आज Happy new year है, यानी कि 2021 है। तो इसमें सब लोगों को बहुत खुशी हो रही होगी कि चलो अब 2020 से छुटकारा मिला और अब हम नए सिरे से नई ज़िंदगी का शुरुआत करने जा रहे हैं। जैसे बड़े लोग इतना तो नहीं सोचते, लेकिन छोटे बच्चे ज़रूर ये सब सोचते हैं। छोटे बच्चे सोचते हैं अब हम जो है अपने साथ सभी दोस्तों के साथ रहेंगे, उनकी मदद करेंगे और पढ़ाई में उनकी हेल्प करेंगे। और बहुत सारी मनोकामना बच्चे लिए रहते हैं अपने अंदर कि अब की बार मैं मम्मी को ये करूँगी, ये करूँगी, मम्मी को गिफ्ट दूँगी उनके बर्थडे पर, मैं अपनी बहन को गिफ्ट दूँगी, या फिर मैं जो है मम्मी से मांगूँगी कि मुझे क्या गिफ्ट देंगे आप। और जो है ऐसे ही कुछ चीज़ों को आप जो है सोच रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है कि शायरी और थोड़ी सी बातें भी हमने कर ली है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए thank you, thank you so much और Happy new year.